नमस्कार प्रिय दर्शकों, बीसीएन के सारे दर्शकों को बीसीएन के भविष्य दर्पण कार्यक्रम में स्वागत है। आज हम जानते हैं गुरु बृहस्पति ग्रह जो सबसे बड़ा ग्रह है नवग्रहों में, सबसे बड़ा शुभ, शुभतादायक, शुभता देने वाला ग्रह है, जिसके शुभ होने से पत्रिका में सब शुभ होता है, जिसके अशुभ होने से पत्रिका में सब कुछ अशुभ सा प्रतीत होता है। और जिसका यानी जिस बृहस्पति के आशीर्वाद अगर रहा, जिस आशीर्वाद रहा कोई पत्रिका पे, कोई सज्जन पे, उसके सारे कार्य निर्विघ्न होते। जिसका, जिस पत्रिका में गुरु बृहस्पति का आशीर्वाद नहीं रहा, उसके पत्रिका में सारे के सारे काम विघ्न पूर्वक या कष्टदायक रहता है। गुरु बृहस्पति संतान कारक है, ऐश्वर्य कारक है और नाम यश कीर्ति का कारक है, भक्ति का कारक है, मुक्ति का कारक है और यश कीर्ति और जीवन में अपना सक्सेस का कारक है। अब देखिए, आज ये विषय बृहस्पति पे महत्वपूर्ण इसीलिए है क्योंकि एक मई 2024 को गुरु बृहस्पति मेष राशि में जो गोचर कर रहे थे एक पिछले एक साल से, वो एक साल से गुरु बृहस्पति जो मेष राशि में गोचर कर रहे थे वो मेष राशि छोड़कर अभी वृषभ राशि में गोचर कर चुके हैं। देखिए, अभी ये हम अभी इसको जानना जरूरी है कि मेष राशि से लेकर मीन राशि तक जो 12 राशियां हैं, जो गुरु गोचर मेष राशि से वृषभ राशि में हुआ है एक तारीख एक मई को 2024 को, इसका 12 राशि के ऊपर कैसे कैसे किस प्रकार का अच्छा बुरा परिणाम है, इस बारे में जानते हैं। सबसे पहले देखिए मेष राशि जो पहला राशि है, जो मंगल का राशि है, मेष राशि के अभी जो गुरु साथ में थे वो वृषभ राशि में आ गए हैं। मेष राशि वालों के लिए ये जो गोचर है, जो मेष राशि अपने राशि को छोड़ के, गुरु मेष राशि को छोड़ के वृषभ राशि में जो गोचर हुए हैं दूसरे भाव में, यानी मेष राशि से वृषभ राशि दूसरा भाव आता है, उसमें जो गोचर हुए हैं गुरु बृहस्पति, इसके चलते मेष राशि वालों को एक साल गुरुबल है, धन संपदा सुख समृद्धि घर में आता रहेगा, घर के अंदर शुभ कार्य होने का योग बनता है, उनका यश कीर्ति नाम चारों जगह फैलेगा, जो उन्होंने मन में मान के रखा है, ठान के रखा है, वो कार्य सिद्ध होने का योग बनता है। मेष राशि वालों को धन संपदा हो गया, कामकाज में बरकत हो गया, जो पुराने बीमारियों से जूझ रहे थे, जो पुराने बीमारियां बहुत कष्ट दे रहे थे, उससे उनको थोड़ा निजात मिलने का योग बनता है। कामकाज में उन्नति दिखाई देगा, कामकाज आगे बढ़ते हुए दिखाई देगा और जो पार्टनरशिप्स बराबर नहीं हो रहे थे वो पार्टनरशिप्स में भी उनको अच्छा यथेच्छ मात्र से उनको लाभ होते दिखाई देगा। अगला है वृषभ राशि। देखिए, वृषभ राशि वालों को अभी तक का बारहवां गुरु चल रहा था, अभी लगन में गुरु है, राशि में गुरु है वृषभ राशि के अंदर, तो लगन में गुरु के गोचर होने के चलते थोड़ा तबियत के ऊपर थोड़ा परेशानी और थोड़ा सा पुराने जो बीमारी हैं या पुरानी जो चीज़ें हैं जो उन अभी तक का वो टालते रहते, वो सारी चीज़ें थोड़े प्रॉब्लम्स आने के योग बनते हैं। लेकिन पार्टनरशिप्स को लेके अच्छे खबर हैं, पति पत्नी के एक रिश्ते को लेके अच्छा खबर है। वृषभ राशि के बच्चों का इंप्रूवमेंट अच्छा होगा, वृषभ राशि वालों को बच्चों के वजह से कोई शुभ उनको समाचार मिलने का योग बनता है। लेकिन वृषभ राशि वाले अपने माता के स्वास्थ्य को लेके थोड़ा ध्यान रखें और अपने जो भी संतान संबंधित जो चीजें छोटे मोटे वो नेग्लेक्ट करते आ रहे हैं उनको नेग्लेक्ट न करते हुए उसको बराबर टाइमली करेंगे तो संतान को भी लाभ होगा, संतान से वजह से उनको भी लाभ होगा। अगला है अपना मिथुन राशि, जो बुध का राशि है। देखिए, मिथुन राशि वालों को अभी तक का गुरुबल था क्योंकि मेष राशि में गुरु गोचर चल रहा था। अभी एक तारीख से गुरु आकर वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, जिसके वजह से उनको गुरुबल नहीं है, बारहवां गुरु हैं, जिसके वजह से उनको आर्थिक थोड़ा परेशानी हो सकता है या खर्चा ज़्यादा हो सकता है। खर्चा भी किस वजह से होगा? कोई शुभ कार्य के लिए, कोई पूजा पाठ के लिए या कोई गाड़ी खरीदना, नया मकान खरीदने का कोई योग बनता है। और दूसरा, जमीन जायदाद जो अभी तक का उनका बिक नहीं रहा था वो बिकने का योग बनता, खरीदना है तो खरीदने का योग बनता। लेकिन थोड़ा गुरुबल की कमी होने की वजह से पति के स्वास्थ्य में कमी, पार्टनरशिप्स में थोड़ा सा परेशानी, कामकाज को लेके थोड़ी मंदी और पैसे का खर्चा होने का योग बनता है वृषभ ये मिथुन राशि वालों को। मिथुन राशि वालों के लिए एक साल थोड़ा सा नम नमी रहेगा ना, थोड़ा कम रहेगा, चीजों में थोड़ा सा आ, कम रहेगा, नहीं उतना यथेच्छ मात्रा से उनको फायदा होना या प्रॉफिट होते दिखाई नहीं देगा। तो उसी लिए थोड़ा सा बजट सोच संभल के प्लान करेंगे मिथुन राशि वाले, अच्छा रहेगा। अगला है अपना कर्क राशि, जिसका स्वामी चंद्र है। देखिए, कर्क राशि वालों को गुरु का गोचर ग्यारहवें स्थान में है, तो गुरु का गुरु बल है कर्क राशि वालों को। और कर्क राशि वालों के जिनके शादी नहीं हो रहे तो उनकी शादी फिक्स होंगे, जिनके शादी होके जिन्होंने बच्चे का प्लानिंग करके रखा है उनके संतान प्राप्ति का योग बनता है। और जिन कर्क राशि वालों को समझो आ, कुछ नेतृत्व करना है, कुछ नया कुछ करना है, नया कुछ काम काज शुरू करना है, उनको नया कामकाज भी चालू होगा, उनको प्रॉफिट ज़्यादा होगा, लाभ ज़्यादा होगा बिजनेस में, दोस्तों से उनको अच्छा लाभ मिलेगा। और वो अभी तक का जो स्ट्रगल कर रहे हैं थोड़ा कामकाज को, लाभ को लेके, प्रॉफिट को लेके, ये सारे चीज़ें उनका अच्छा ही दिखाई देगा। और देखिए, चौथा पांचवा है अपना सिंह राशि, जो सूर्य का राशि है। सिंह राशि वालों को गुरु का गोचर दशम भाव में है। दशम भाव में गुरु का गोचर होने के चलते सिंह राशि वालों को आ, काम को कामकाज में उन्नति दिखाई देगा, पैसे पानी में जो तंगी चल रहा था उसमें यथेच्छ लाभ दिखाई देगा। और अगर पुराने पुश्तैनी जायदाद, पुश्तैनी कुछ ऐसा विवाद चल रहा था या फिर कोई लिटिगेशन या फिर कोर्ट केस कचहरी का कुछ चल रहा था सिंह राशि वालों को, उसमें उनको फायदा दिखाई देगा, उसमें उनको जीत दिखाई देगा। और वृषभ राशि, ये वृषभ राशि में गुरु के गोचर के चलते सिंह राशि वालों को नया नौकरी मिलना या फिर पुराने नौकरी में नया उनको प्रमोशन मिलना, इंक्रीमेशन यानी सैलरी बढ़कर मिलने का योग बनता है और उनके बॉस के साथ बहुत अच्छे संबंध बनने का योग बनता है सिंह राशि वालों के लिए। अगला है अपना कन्या राशि। देखिए, कन्या राशि वालों को पिछले एक साल से बारह महीने से बहुत उन्होंने कष्ट भोगा, परेशानी झेला, नाना प्रकार के अपवाद झेले। अभी कन्या राशि वालों को गुरुबल आया, नवम गुरु है। नवम गुरु के चलते उनके सारे कार्य संपन्न होंगे, उनके विघ्न दूर होंगे और उनके जो भी कॉम्पिटिटर्स है या उनके जो भी सो कॉल्ड थोड़ा सा वैमनस्य है वो भी दूर होगा, या फिर वो दूर नहीं होगा तो उनके दुश्मनों पे उनको एक विजयी होना या अपर हैंड होने का योग बनता है कन्या राशि वालों को। और कन्या राशि वालों के लिए नवम गुरु जो है आ, उनके पत्नी के लिए अच्छा रहेगा, कामकाज में बढ़ोतरी रहेगा, कामकाज में अच्छा उनको फायदा मिलेगा, उनके बच्चों को अच्छा होगा, बच्चों के वजह से कन्या राशि वालों को अच्छा होगा। और कन्या राशि वालों को जो पेट संबंधी समस्या थोड़ा चालू हो चुका था एक साल से, उसमें भी राहत दिखाई देगा। और कन्या राशि वालों को एक साल थोड़ा देव धर्म पूजा पाठ ज्यादा करने को मौका मिलेगा। अगर मौका मिले तो पीछे न हटे, देव धर्म मंदिर पूजा पाठ के काम करने में कुछ सहयोग करना पड़े, धन धान्य श्रम या फिर कुछ भी ऐसा प्रकार का दान करना पड़े, श्रम दान करना पड़े तो पीछे नहीं हटे, बिल्कुल करे, उससे उनको यथेच्छ लाभ होगा। और कन्या राशि वालों के लिए एक साल यहाँ से बहुत अच्छा रहेगा। जो जो उन्होंने कार्य सोच के रखा है, काम सोच के रखा है, वो सारे संपन्न होते दिखाई दे रहा है। दर्शकों, अगला है अपना तुला राशि, जिसका स्वामी शुक्र है। देखिए, तुला राशि वालों को अभी तक का गुरुबल था, लेकिन अभी मेष राशि छोड़कर वृषभ राशि में गुरु का गोचर होने के चलते वृषभ राशि का जो गुरु है उनको अष्टम गुरु का फल देगा, जिसके वजह से उनके तबियत में थोड़ा कमी, कामकाज में मंदी, आ, या फिर उन्होंने जो गलती नहीं किया वो गलती उनके सर पे थोपा जाना, या फिर गलत जगह पे तबादला होना, या फिर उनको थोड़ा जो पुरानी बीमारी थे वो थोड़े सर उठाना या परेशानी होने का योग बनता है। लेकिन वृषभ राशि वालों, सॉरी तुला राशि वालों को एक बहुत अच्छा है कि उनका जो पैसे को लेके थोड़ा एडजस्टमेंट्स जो थोड़ा खराब था, वो कहीं से पुराना पैसा मिलना, पुराना जो आ, जो कुछ प्रॉपर्टी बिका है या जायदाद बिका है उसका पैसा मिलने का योग बनता है, लेकिन वो जल्दी नहीं होगा, डिले होगा, लेकिन ये, ये एक साल के अंदर यानी बारह महीने के अंदर ये फल उनको मिलेगा। और अगर पुरानी बीमारी से कुछ जूझ रहे हैं या कुछ परेशानी है तो वो बढ़ने का योग बनता है। पुराने कोई बीमारी रहेगा तो वो बढ़ेगा, तो उस पर थोड़ा ध्यान दे, डाइट पे ध्यान दे, कामकाज सोच संभल के करे, सोच संभल के बोले किसके साथ भी, और गाड़ी बहुत संभल के चलाना है तुला राशि वाले। और कोई भी किसी के फटे में पांव मत डाले, नहीं तो प्रॉब्लम में आओगे। <clears throat> अगला है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले के लिए देखिए अभी गुरुबल है, सातवां गुरु है, गुरु का दृष्टि, पूर्ण दृष्टि उनके राशि पे है, तो उनके सारे कार्य बनेंगे। शादी ब्याह जिनका नहीं उनका शादी ब्याह होगा, और जिनका कामकाज शुरू नहीं हुआ था, बहुत एक साल स्ट्रगल कर रहे थे, उनके कामकाज बनेंगे। संतान प्राप्ति के संतान प्राप्ति का योग बनता है, जिनको फॉरेन जाना है उनको फॉरेन जाने का योग मिलेगा, नया कामकाज चालू करने का योग मिलेगा और लाभ होगा, मित्रों के वजह से लाभ होगा वृश्चिक राशि वालों को। साथ में पड़ोसियों से भी अच्छे नाते बनेंगे, अच्छे रिश्ते बनेंगे और पड़ोसी यानी जो साथ में काम करते हैं, घर गृहस्थ के पड़ोसी हैं, ऑफिस के पड़ोसी हैं, उनसे बहुत लाभ होगा वृश्चिक राशि वालों को। और अगर कोई पंद्य है या फिर कोई ऐसा कुछ कंपटीशन है, उसमें वो जीतने का योग बनता है। देखिए अगला है अपना धनु राशि। धनु राशि वालों को जो जिसका स्वामी स्वयं बृहस्पति है, धनु राशि वालों का, उनका ही स्वामी वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, छठे भाव में, छठे स्थान में गोचर करने की वजह से उनको लक फैक्टर कम रहेगा, भाग्योन्नति कम रहेगा। जो काम करेंगे उस काम को दो तीन बार करना पड़ेगा तब जाकर उनको सफलता मिलेगा। कंपटीशन कड़क रहेगा, कॉम्पिटिटर्स थोड़े स्ट्रांग बनेंगे, जिनके वजह से उनको थोड़ा परेशानी झेलना पड़ेगा। और पुराने अगर बीमारी से जूझ रहे हैं वो बीमारी बढ़ने का योग बनता है, थोड़ा अनलक्की साबित हो सकते हैं, इसका ध्यान दें। और छठे भाव में गुरु का गोचर होने के चलते बाहर घूमने का योग बनता है। घूमने घूमने के लिए, आ, इसके लिए, टूर के लिए, ट्रैवल के लिए बहुत खर्चे होंगे। अनावश्यक ट्रैवल हो के अनावश्यक खर्चे होने का भी योग बनता है, इस पे थोड़ा ध्यान देना है। और दूसरा कैसा है, कामकाज के अंदर उन्नति दिखाई देगा, लेकिन कामकाज के अंदर जो उन्नति दिखाई देगा उसमें भी कोई कमी रहेगा, कोई कमी लेके उन्नति देगा, प्रमोशन भी मिलेगा तो कमी, वो प्रमोशन में भी अंदर भी कुछ ना कुछ खोट रहेगा या कमी रहेगा, उस तरह से मिलेगा, वो सोच समझ के चॉइस करे। और अगर नया कंपनी जाने का मौका मिलता है तो बहुत सोच समझ के फूक फूक के कदम रख के आगे बढ़े तो अच्छा है धनुराशि वाले। अगला है अपना मकर राशि। जो मकर राशि है, शनि महाराज उसके, शनिदेव उसके स्वामी हैं। मकर राशि वालों के लिए पंचम में गुरु का गोचर अभी तक का मेष राशि में था, अभी वृषभ राशि में गोचर गुरु का होने के चलते उनको गुरुबल का प्राप्ति हुआ है। गुरुबल के प्राप्ति के चलते वृषभ राशि में मकर राशि वालों को भाग्य भाग्योदय होगा, संतान से फायदा होगा, शादी संबंधी चीजें नहीं हो रही उनको शादी होगा, संतान ने उनको संतान का प्राप्ति होगा। और जो लोग काम काज में संलग्न हैं उनको काम काज में उन्नति दिखाई देगा, धर्म धर्म कर्म के काम करने को मिलेगा, कोई गुरु का आशीर्वाद मिल सकता है, कोई भगवान का विशेष कृपा मिल सकता है मकर राशि वालों को एक साल। और उनको समझो कोई काम अटके पड़े, कोई किसका डिवोर्स नहीं हो रहा है, किसका शादी नहीं हो रहा है, ये सारे चीजें ये साल में होने का पूरा पूरा योग बनता है। और दूसरा कैसा है, मकर राशि वालों को थोड़ा पेट संबंधी समस्या हो सकता है, उस पर ध्यान देना है। और अपने बड़े जो मकर राशि वाले बड़े बच्चे हैं, जो जो मकर राशि के माता माता या पिता जो मकर राशि वाले, उनका जो पहला संतान है उस पर थोड़ा तबीयत था, थोड़ा नुकसान या परेशानी होने का योग बनता है। बाकी ऐसा कुछ विशेष नहीं रहेगा, थोड़ा ध्यान दे। और मकर राशि वालों को ये एक साल के अंदर काफी कुछ उनको अपने पर्सनल लाइफ में इंप्रूवमेंट दिखाई देगा। अगला है अपना कुंभ राशि, जो पुनः फिर से स्वामी शनिदेव है उसके। कुंभ राशि वालों के लिए चतुर्थ में गुरु का गोचर होने के चलते कामकाज में उन्नति रहेगा। भूमि मकान भवन नया बनाने का योग बनता है, नया गाड़ी लेने का योग बनता है। पुराने बीमारी जो जूझ रहे हैं उनसे उनको मुक्ति मिलने का, परेशानी कम होने का योग बनता है। माता के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित थे, उसके उसको भी उनको माता के स्वास्थ्य में लाभ होते दिखाई देगा। आ, लेकिन परंतु जिन जिन कुंभ राशि वाले माता बहनों माता बहन जिन कुंभ राशि वाले हैं उनके माताओं को जिनको पेट के संबंधी प्रॉब्लम है, लीवर संबंधी प्रॉब्लम है, उनको वो चीज थोड़ा बढ़ते भी दिखाई देगा अभी, उस पर ध्यान दे। बाकी अन्यथा अच्छा रहेगा, कामकाज में अच्छा रहेगा, पैसे पाने का जुगाड़ अच्छा रहेगा और उन्नति भी अच्छा रहेगा। नया गाड़ी या नया मकान लेने का योग बनता है या नया कोई ऑफिस खोलना, नया कोई काम का शुरू करने का योग बनता है। अगला है अपना आ, आखिरी है अपना मीन राशि, जो गुरु का ही राशि है, उसका राशि उसका राशि का स्वामी गुरु है मीन राशि का। देखिए गुरु का जो गुरु मीन राशि का स्वामी है वही गोचर अपने तीसरे भाव में कर रहे हैं वृषभ राशि में, तो उसके लिए उनको ये साल थोड़ा सा गाड़ी मकान से थोड़ा सा उन गाड़ी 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 वगैरह चलाना थोड़ा सोच समझ के चलाना है। नेतृत्व करने का योग मिलेगा। और जिनकी शादी वादी जुड़ नहीं रही है, शादी वादी जो जो होना है उनका शादी जुड़ेगा। और जिनको थोड़ा सा ऑफिस के अंदर काम करके भी इंक्रीमेंट नहीं मिल रहा, भाग्योदय नहीं हुआ अभी तक का, उनको भाग्योदय होगा, उनका प्रमोशन मिलेगा। मीन राशि के जो पिता हैं उनके पिताओं को, मीन राशि के जो बच्चे हैं उनके माता पिता को अच्छा होता दिखाई देगा, पिता को अच्छा होता दिखाई देगा। और मीन राशि वालों के लिए लाभ होता ही दिखाई देगा कामकाज के अंदर। हालांकि मीन राशि वालों को साढ़े सात अभी चालू हुआ, अभी डेढ़ साल हुआ है चालू होके, तो उसके चलते थोड़ा सा जो ये जो अच्छा फल है, शुभ फल है, उसमें कमी रहेगा। लेकिन तीसरे भाव में गुरु बुरा नहीं होता, थोड़ा सा अपना आजू बाजू अड़ोस पड़ोस के लोगों से थोड़ा सा ध्यान रखना है, छोटे भाई बहनों के तबियत पे ध्यान देना है। बाकी मीन राशि वालों को पार्टनरशिप अच्छा रहेगा, शादी जिनका नहीं शादी होगा, कामकाज में उन्नति दिखाई देगा, धर्म कर्म के काम की पूजा करने को मिलेगा, योग है तीर्थ यात्रा करने का। और सबसे बड़ी बात, उनको लाभ बढ़ेगा, उनका जो लाभ अभी तक का बिजनेस कर रहे हैं उनको लाभ बढ़ेगा। जो जो लोग प्रोफेशन में हैं या सर्विस करते हैं उनको प्रमोशन या फिर इंक्रीमेंट मिलने का योग बनता है।
तो दर्शकों, ये था मेष राशि ले, मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों को गुरु का गोचर जो वृषभ राशि में हो रहा है, फलाफल जो मैंने बताया, कृपया इस पे ध्यान दे। और हो सके तो गुरु, देखो गुरु ग्रह अभी खराब है, अच्छा या बुरा जो भी है उसको ठीक करने क्या करना, आम उपाय, सबसे आम उपाय, सबसे आम उपाय यह है, रोज माता पिता के चरणों को नमस्कार करें, बच्चों में मीठा बांटें, बच, अपने बच्चों को अच्छे संस्कार, अच्छा प्यार दे, छोटों को प्यार दे, बड़ों को आदर सम्मान दे। और जो गुरु आपके जो विद्या सीख दे चुके हैं, जो सिखा चुके हैं, या आध्यात्मिक गुरु है, प्रापंचिक गुरु है, स्कूल के गुरु हैं, उन गुरु को कभी आदर सम्मान से देखने का, उनको कभी इंसल्ट नहीं करना। अब उनको अगर आपको मौका मिले उनको धन्यवाद बोले, उनको कृतज्ञता अगर अर्पित करते हैं, थोड़ा थोड़ा फ्रूट दे, थोड़ा स्वीट दे उनको, तो आपके गुरु बल में और भी बल मिलेगा, अच्छा होगा। तो दर्शकों, ये था अपना गुरु का गोचर। मैं आशा करता हूं कि आप सभी दर्शकों को ये गुरु का गोचर कार्यक्रम अच्छा लगा रहेगा। धन्यवाद। जय श्री राम।